हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं आ, class 8 Bihar board की मैथ की बुक का आ, जो यहाँ पर आपको दिया गया है स्वयं करके देखिए। ठीक है, एक्सरसाइज है आपका ये फाइव सॉरी फोर पॉइंट वन, ठीक है, फोर पॉइंट वन है प्रश्नावली, ठीक है। और इसके दो पेज पहले आपको आ, पेज नंबर है आपका सिक्सटी वन है ना। तो ध्यान से देखिए 61 पेज नंबर है और इसमें जो दो क्वेश्चन दिया गया है स्वयं करके देखिएगा, इसको हम लोग आज करने वाले हैं सॉल्व। ठीक है, नीचे दिए गए बारंबारता बंटन सारणी का अध्ययन कीजिए और उनके नीचे दिए हुए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बात समझ में आई? यानी कि यहाँ पर बारंबारता बंटन सारणी, फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल, ठीक है, बारंबारता बंटन सारणी ये दिया हुआ है, आपको इसका अध्ययन करना है, मतलब इसको देखना है ध्यान से। और उनके नीचे दिए हुए, और यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया हुआ है ना, एक दो तीन चार, इन चारों क्वेश्चन का, इन चारों प्रश्नों का आपको आंसर यानी कि उत्तर करना है। तो ध्यान से देखिए, यहाँ लिखा हुआ है वर्ग अंतराल, ठीक है, क्लास इंटरवल, वर्ग अंतराल। यहाँ लिखा हुआ है रुपयों में दैनिक आय, मतलब ये जो है ना ये रुपया है पचहत्तर से सौ, और ये क्या है दैनिक आय, मतलब डेली वेज जो इनकम है, ठीक है, वो दिया हुआ है, जो यहाँ पर दिया गया पचहत्तर से सौ रुपया, सौ से एक सौ पच्चीस रुपया। और यहाँ पर दिया हुआ है बारंबारता, यहाँ क्लास इंटरवल हुआ और यहाँ पर फ्रिक्वेंसी है यानी कि बारंबारता। क्लास इंटरवल में रुपया लिखा हुआ है जो उनकी दैनिक आय है, और यहाँ पर श्रमिकों की संख्या यानी कि नंबर ऑफ लेबर, जो मजदूर है, जो श्रमिक है, उनकी संख्या दी हुई है। ठीक है, अब इसको समझिए कि यहाँ पर कह रहा है कि पचहत्तर से सौ रुपया पैंतालीस श्रमिकों की क्या है, आय है, ठीक है, दैनिक आय है। ठीक है, सौ से एक सौ पच्चीस रुपया जो दैनिक आय है वो कितने श्रमिकों की, तो वो है पच्चीस श्रमिकों की। बात समझ में आ गई? तो बच्चों आपको करना कुछ भी नहीं है, यहाँ पर इस टेबल को ध्यान से देख लीजिए और उसके बाद आपको यहाँ पर वर्ग अंतराल यानी कि जो यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है वर्ग अंतरालों की माप क्या है, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, इसका आंसर आपको करना है। चलिए, तो आपने ये समझ लिया कि यहाँ पर रुपये में दिया हुआ है और यहाँ पर श्रमिकों की संख्या यानी कि बारंबारता दी गई है इस वर्ग अंतराल की। ठीक है, अब कहता है वर्ग अंतरालों की माप क्या है, तो वर्ग अंतराल की माप क्या है ये हम लोग कैसे निकालेंगे, तो वर्ग अंतराल की माप निकालने के लिए हम लोग उच्च सीमा और ये है निम्न सीमा, यानी कि उच्च सीमा में से निम्न सीमा को घटा देते हैं। तो जब घटाएंगे तो कितना आएगा, तो हमें पहले यहाँ पर देखना होगा कि उच्च वर्ग सीमा क्या है। तो यहाँ देखो उच्च वर्ग सीमा सौ दी हुई है, यानी कि जो अपर क्लास लिमिट है वो सौ है। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे वन हंड्रेड यानी कि सौ, और निम्न वर्ग सीमा कितनी है? 75। तो यहाँ पर लिखेंगे 75, ठीक है। इसके बाद हमको क्या निकालना क्या है? हमें निकालना है वर्ग अंतरालों की माप, ठीक है। इसी को हम लोग वर्ग माप या वर्ग चौड़ाई भी कहते हैं, यानी कि वर्ग माप का मतलब क्लास साइज या फिर वर्ग चौड़ाई यानी कि क्लास विड्थ भी कहते हैं, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे? उच्च वर्ग सीमा में से निम्न वर्ग सीमा को माइनस करेंगे, ठीक है। क्या होगा? वर्ग अंतराल की माप बराबर होगा 100 माइनस पचहत्तर, तो 100 में से 75 माइनस करेंगे कितना होगा? 25। ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन इसमें है, क्या है दूसरा क्वेश्चन? दूसरा क्वेश्चन कहता है वर्ग अंतराल 225 से 250 की उच्च सीमा क्या है? तो यहाँ पर देखो उच्च सीमा कितनी है? 250। ये क्या है? निम्न सीमा। ये हो गया आपकी उच्च सीमा। तो उच्च सीमा क्या है? यहाँ पर आप सीधा सीधा लिख लीजिएगा 250, ठीक है। इसका आंसर आप लिखिएगा 250। तीसरा क्वेश्चन है किस वर्ग की बारंबारता सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक किसकी है? देखो यहाँ पर ध्यान से देखना तभी समझ में आएगा, ठीक है। देखो जब हमने देखा यहाँ पर बारंबारता किसकी सबसे अधिक है, तो जब हम लोग यहाँ पर देखेंगे बारंबारता में बारंबारता कौन सी सबसे ज़्यादा है? 45, 25, 55, 125, 140, 55। देखो ये 140 जो है ये सबसे बड़ा है, है ना, सबसे बड़ा है, यानी कि जो 175 से लेकर 200 ये जो वर्ग अंतराल दिया गया है इसकी बारंबारता सबसे अधिक है। तो क्वेश्चन जो कह रहा था यहाँ पर किस वर्ग की बारंबारता सबसे अधिक है, तो इसका आंसर लिख लीजिएगा कि 175 से 200 इस वर्ग की बारंबारता सबसे अधिक है। तो यहाँ पर सिर्फ कुछ नहीं करना है, बस आपको 175 और यहाँ पर ऐसे 175 से 200 बस ये लिख देना आपको, ठीक है। किन दो वर्गों की बारंबारता समान है? अब देखो बारंबारता समान कौन से, कौन से वर्ग की है, किस वर्ग की बारंबारता समान है? तो यहाँ देखो 45, 25, 55, 125, 40, 55। देखो ये 55 और यहाँ भी 55 हो गया ना, और तो कोई है नहीं, यानी कि जो आप देख रहे हैं यहाँ पर 125 से 150 और 200 से 225। तो यहाँ पर कुछ लिखना नहीं है आपको, बस ये हम बता रहे हैं, ये आपका क्वेश्चन नंबर चौथा है। कौन सा है? क्वेश्चन नंबर चौथा। तो क्वेश्चन नंबर चौथा क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे कि 55 किसका है, 125 से लेकर 150 और आ, किसका है, 200 से लेकर 225, ठीक है। बस ये आपको लिख देना है, यहाँ पर और लगा दीजिएगा, ठीक है। मतलब जो आपका क्वेश्चन था ना चौथा, उसका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखो ये तो हो गया आपका पहला का, ये दोनों खत्म हो गया चारों। अब दूसरा क्वेश्चन कहता है कक्षा 8 के 32 छात्रों की वार्षिक बचत यानी कि रुपयों में इस प्रकार है।
देखो क्लास एट के बत्तीस छात्र हैं और उनकी सालाना बचत, ठीक है, बचत का मतलब क्या होता है, जो पैसा आपको कहीं से मिलता है, आप जब छोटे होते हैं तो घर में कोई मेहमान आते हैं, कोई गेस्ट आते हैं, या फिर घर में आप कोई सामान लेने जाते हो बाज़ार से, ठीक है, तो वहाँ पे आपको कुछ सेविंग मिल जाती है, कुछ माँ बाप दे देते हैं। तो इस तरीके से जो बचत है वो दिया गया है कि एक बच्चा अड़तीस रुपया जमा करता है, बयालीस रुपया जमा करता है, कोई दूसरा बच्चा है जो चालीस रुपया सालाना जमा कर लेता है। इसी तरीके से हर एक बच्चे का यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन कह रहा है वर्ग अंतराल तीस से चालीस, चालीस सम्मिलित नहीं, तीस से चालीस में क्या होगा, चालीस को आपको नहीं लेना है, ठीक है, चालीस मतलब उनचालीस तक ही लेना है, चालीस को छोड़ देना है। तो तीस से चालीस आदि लेकर एक बारंबारता सारणी बनाइए। तो बारंबारता सारणी कैसे बनेगा देखिए। तो बच्चों इस तरीके से आपको एक टेबल बनाना है, ठीक है। और यहाँ वर्ग अंतराल कितना रखना है आपको, तो यहाँ कहा जा रहा है कि वर्ग अंतराल आपको तीस से चालीस रखना है आपको, ठीक है, तीस से चालीस रखना है। चलो तो हम लोग चलते हैं, इसको बनाते हैं। सबसे पहले क्या करोगे आप, यहाँ पर रखोगे तीस से चालीस, इसके बाद रखोगे चालीस से पचास, इसके बाद रखोगे पचास से साठ, इसके बाद रखोगे साठ से सत्तर, इसके बाद रखोगे सत्तर से अस्सी, इसके बाद रखोगे अस्सी से नब्बे। अब ये कहाँ तक जाएगा ये भी आपको इसी डाटा को देख के लिखना है कि आपके डाटा में जो दिया गया है क्वेश्चन में उसमें सबसे ज़्यादा कौन सी वैल्यू आई हुई है। तो यहाँ पर जब हम ध्यान से देखेंगे, बहुत ही गौर से देखेंगे, एक एक डाटा को देखेंगे, तो हमें लगेगा यहाँ पर कि जो हमारा डाटा है ना वो उसमें जो नाइन्टी है, मतलब एट्टी नाइन तक बहुत सारे इसमें आए हुए हैं, जैसे कि 84 आया हुआ है, ठीक है। तो 89 तक आपको लेना है, इसीलिए चूँकि यहाँ 80 से 85 तो ले नहीं सकते थे, 80 से 90 ले सकते थे, इसलिए हमने 80 से 90 लिया है, ठीक है। जो आपका डाटा है इसमें चौरासी वो इसके अंदर आएगा, ठीक है, यानी कि 80 से 90 के बीच में आएगा, इसीलिए हमने 90 तक लिया। अगर यहाँ पर इक्यानवे बिरानवे भी रहता तो हम 90 से 100 ले लेते, ठीक है ना। बात समझ में आ गई कि कैसे हमको क्लास इंटरवल वर्ग अंतराल लेना है, ठीक है। यहाँ पर कह भी रहा है कि तीस से चालीस आपको लेना है, चालीस सम्मिलित नहीं है, मतलब तीस से चालीस में इकतीस तो आएगा, तीस भी आएगा, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस, उनचालीस तक आएगा। और अगर चालीस होगा तो उसको हम अगले ग्रुप में इंक्लूड करेंगे, यानी कि यहाँ पे इसकी बात कर रहे हैं कि अगर उनचालीस तक है तब तो इसी अंतराल में आ जाएगा, लेकिन उनचालीस के ज़्यादा है, चालीस हो गया तो वो फिर इसमें नहीं आएगा, ठीक है। आ, क्या हो जाएगा, उनचालीस से चालीस किस में आ जाएगा, वो वो आ जाएगा आपका अगले वाले में, ठीक है। तो यहाँ पर है आपका सबसे पहले अड़तीस, तो अड़तीस किसमें आएगा, ध्यान से देखिए, अड़तीस किसमें आएगा, तीस से चालीस के बीच में आएगा, तो हम लोग यहाँ पर एक डंटी खड़ा करेंगे, ठीक है। उसके बाद है आपका बयालीस, तो बयालीस किसके बीच में आएगा, चालीस से पचास के बीच में आएगा। तो ये मिलान चिन्ह यही है कि आप मिलाते जाइए और यहाँ पर एक लकीर खड़ी करते जाइए। उसके बाद है चालीस, तो चालीस किसमें आएगा, इसी में आ जाएगा, यानी कि चालीस से पचास में ही आएगा, ठीक है। उसके बाद है आपका पैंतीस, आप अपनी किताब में भी देख सकते हो पैंतीस है, पैंतीस किसमें आएगा, इसमें आएगा। उसके बाद बहत्तर, बहत्तर किसमें आएगा, साठ से अस्सी के बीच में आएगा, तो यहाँ पर एक लकीर खींच देंगे, ठीक है। उसके बाद है उनसठ, उनसठ किसमें आएगा, पचास से साठ के बीच में आएगा। उसके बाद है अस्सी, अस्सी किसमें आएगा, इसमें आ जाएगा अस्सी, ठीक है। अस्सी इसमें नहीं लेना, इसमें लेना आगे वाले में। चौरासी आएगा, चौरासी किसमें आएगा, इसमें आएगा। तिहत्तर किसमें आएगा, तिहत्तर आपका इसमें आ जाएगा। इसके बाद है सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव आपका इसमें आएगा। उसके बाद है थर्टी एट, थर्टी एट आपका इसमें आ जाएगा। उसके बाद है सिक्सटी, सिक्सटी आपका इसमें आ जाएगा सिक्सटी। उसके बाद है फिफ्टी एट, तो फिफ्टी आप, फिफ्टी एट आपका यहाँ होगा। थर्टी एट, तो थर्टी एट आपका यहाँ हो जाएगा। उसके बाद है फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर आपका यहाँ हो जाएगा। सेवेंटी वन, सेवेंटी वन आपका यहाँ हो जाएगा। उसके बाद एट्टी थ्री, एट्टी थ्री आपका यहाँ हो जाएगा। उसके बाद फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव आपका यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद थर्टी एट, थर्टी एट भी आपका कहाँ हो जाएगा, थर्टी एट यहाँ। अब देखो यहाँ पर एक दो तीन चार हो गया है, पांचवी लकीर नहीं देंगे बल्कि इसको काट देंगे, ठीक है। ये हो गया पांचवा, ठीक है। उसके बाद कहता है अस्सी, तो अस्सी किस में आएगा, अस्सी से नब्बे के बीच में आएगा, तो यहाँ पे ऐसे लिखेंगे। उसके बाद सत्ताईस, तो सत्ताईस किधर आएगा, सत्ताईस आ गया। अब सत्ताईस क्या है आपका, सत्ताईस तो तीस से कम है, तो हमें क्या लेना चाहिए था, देखो यहाँ पर ध्यान देना आपको कि आपको यहाँ पर तीस से चालीस है ना, तो आपको ज़ीरो बीस से तीस भी लेना चाहिए। देखो बच्चों यहाँ पर क्या है आपका सत्ताईस आ गया है और हमारे पास इसमें जो वर्ग अंतराल हमने लिया है उसमें बीस तीस से छोटे के लिए कोई यहाँ पर हमने वर्ग अंतराल नहीं लिया है, ठीक है। तो ये क्या होगा, या तो यहाँ पर मिस्टेक होगा क्योंकि ट्वेंटी सेवन सिर्फ अकेले लिखा हुआ है और कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं लिखा हुआ है, कोई ऐसा नंबर नहीं लिखा हुआ है जो आ, हमारे यानी कि तीस के नीचे हो, ठीक है। वैसे अगर आपको एग्जाम में ऐसा आता है तो आप ध्यान से देख लीजिएगा कि क्वेश्चन में आपको सत्ताईस जितना आपने लिया है उससे कम वाला तो कोई डाटा नहीं अवेलेबल है, अगर है तो आपको पहले उसको इंक्लूड करना होगा। तो यहाँ पर सत्ताईस है तो आप ये कर सकते हो ट्वेंटी टू थर्टी यहाँ लिख सकते हो, ठीक है। और लिख के यहाँ पर एक आप लिख दीजिएगा क्योंकि बीस से तीस के बीच में यही एक नंबर आता है। अदरवाइज़ मुझे लगता है ऐसा कि यहाँ पर कुछ मिस्टेक है, सत्ताईस की जगह सैंतीस होना चाहिए था, ठीक है। तो अभी हम इसको सैंतीस मान के चलते हैं क्योंकि हमने अभी पीछे नहीं बनाया है। तो सैंतीस किस में आ जाएगा, सैंतीस आपका आ जाएगा थर्टी सेवन। देखो एट्टी के बाद जो थर्टी ट्वेंटी सेवन है उसी को हम थर्टी सेवन कह रहे हैं। थर्टी सेवन किस में आएगा, तो थर्टी सेवन आएगा इसी में, ठीक है। उसके बाद संतावन किस में आएगा, संतावन आ जाएगा इसमें, ठीक है। इसके बाद इकसठ किस में आएगा, इकसठ आ जाएगा आपका इसमें। उसके बाद इकतालीस किस में आएगा, इकतालीस आपका आएगा इसमें, ठीक है। चालीस से पचास में। छिहत्तर किसका आएगा, छिहत्तर आएगा सत्तर से अस्सी के बीच में। चालीस किधर आएगा, चालीस आएगा आपका इधर, तो ये आपका पाँच हो गया, ठीक है। थर्टी नाइन किधर आएगा, इसमें आ जाएगा। उसके बाद फिफ्टी किधर आएगा? तो फिफ्टी आपका इधर आ जाएगा पाँच। उसके चौवालीस किधर आएगा? चौवालीस आपका इधर हो जाएगा। फिर सतहत्तर किधर जाएगा? सतहत्तर आपका इधर आ जाएगा पाँचवा, ठीक है। उसका तिरपन किधर जाएगा? तो तिरपन आपका इसमें हो जाएगा। उसके तो उनचास, तो उनचास किधर जाएगा? यहाँ आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर ध्यान से के जो आपका डाटा दिया गया है, यहाँ देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो यहाँ पर लिख दो सात। उसके बाद एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो ये भी आपका सात हो गया, ठीक है। उसके बाद देखो एक दो तीन चार पाँच एक छः, तो यहाँ पर छः लिखोगे। एक दो तीन, तो यहाँ पर तीन लिखोगे। एक दो तीन चार पाँच, तो यहाँ पर आप पाँच लिखिएगा। और यहाँ पर एक दो तीन चार, तो ये चार लिखिएगा। तो इस तरीके से जो हमारा बारंबारता सारणी, ठीक है, ये आपका तैयार हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो कि आपको ये लिख देना है यहाँ पर योग, योग का मतलब सम कितना हुआ है, तो योग बराबर हो जाएगा सात सात चौदह छः बीस, बीस तीन तेईस, तेईस पाँच अट्ठाईस चार बत्तीस। यहाँ पर टोटल कितना आ गया? बत्तीस आ गया, और बत्तीस स्टूडेंट का दिया हुआ था, ठीक है ना। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन है उसको देखिए और उसको बता दीजिए। वर्ग अंतराल बीस से तीस, देखो यहाँ बीस से तीस की वर्ग सीमाएँ क्या है, तो बीस से तीस में जो वर्ग सीमा होगी क्या होगी, ये देखो ये आपका क्या दिया हुआ है, ये आपका दिया हुआ है उच्च सीमा और ये हो गया आपका निम्न सीमा। तो वर्ग सीमाएं क्या होगी, अभी मैंने आपको बताया था कि वर्ग सीमा जो होती है, वर्ग सीमा आपका उच्च सीमा और निम्न सीमा होता है, ठीक है ना। तो वर्ग सीमाएं अगर पूछा जाएगा तो आपको क्या कहना है कि यहाँ पर जो नंबर दिया गया, जैसे बीस से तीस कहा गया था ना, यहाँ पर क्या कहा गया, बीस से तीस है ये, तो बीस से तीस में क्या हो जाएगा, बीस आपका क्या हो जाएगा, बीस आपका हो जाएगा निम्न सीमा, निम्न सीमा। और आपके पास जो तीस है, तीस क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा उच्च सीमा, उच्च सीमा, ठीक है, सॉरी सीमा ऐसे होगा, सीमा, ठीक है, बात समझ में आ गई। उसके बाद है वर्ग अंतराल का वर्ग साइज क्या है, तो वर्ग अंतराल जब हम देख पा रहे हैं तो यहाँ पर जो क्लास साइज है यानी कि वर्ग साइज है वो कैसे निकलेगा, तो यहाँ पर देखो वर्ग साइज कैसे निकालेंगे। तीसरा में क्या करेंगे, देखो कोई सा भी ले लो इसमें से, ठीक है, और उसको घटा दो। तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, जो हमारे पास क्वेश्चन दिया है उसमें चालीस से तीस घटा रहे हैं, तो कितना हो जाएगा दस, यानी कि वर्ग साइज कितना हो गया, यहाँ पर लिखोगे वर्ग साइज, वर्ग साइज कितना है दस है, तो ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। चलो तो यहाँ पर जो क्वेश्चन था पहला और दूसरा मैंने समझा दिया है, I hope कि अच्छे समझ में आ गया होगा। और इसके बाद जो आपका एक्सरसाइज है, ठीक है, एक्सरसाइज देखो यहाँ भी स्वयं करके देखिए, ये भी दिया हुआ है आपका क्वेश्चन, तो अगर आप लोग चाहते हो तो इसकी भी वीडियो मैं आपको बना दूंगा, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि क्या आपको इसकी वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए, या आपको कोई और वीडियो चाहिए तो उसके लिए भी कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलता हूँ फिर आपसे अगली वीडियो में। आप सब अपना अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी बच्चों का बहुत बहुत शुक्रिया।